तो दोस्तों आज मैं explain करूंगा Insidious Chapter 5 The Red Door को जो की हाली में release हुई है इस movie को direct किया है Patrick Wilson ने जी हाँ जिनोंने इस movie के अंदर main किरदार ने बाया है उनका ही ये directional debut है जो की काफी interesting होने वाला है और सबसे बड़ी बात ये है कि ये Insidious Part 1 और Part 2 का direct sequel है तो यहाँ पर आपको release की कहानी देखने कि इतनी ज़रूरत नहीं है अगर आपने पहले दो parts देखे हुए है तो आप इसको directly देख सकते हो और सबसे interesting चीज़ पता है क्या है यहाँ पर हो सकता है कि future में sinister series का भी इसके साथ cross over हो सकता है बागी अगर आप चाहते हैं कि मैं Insidious के बागी parts को भी explain करूं detail में तो आप मुझे comment section के अंदर बता देना 10,000 likes कर देना इस वीडियो के अपर तो चलिए अब बिना किसी देरी के चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ तो Insidious 5 movie की शुरुआत होती है Insidious part 2 की ending से जहाँ पर जौश और डालटन की यादों से उस एक साल और उसकी सारे evil events को मिटा दिया गया था जिसे की वो लोग दोबारा astral projection से the further या फिर शैतानों की दुनिया में ना पहुंच जाएं जहाँ पर बहुत सारी evil और recent less spirits रहती हैं खेर अब 10 साल बीचते हैं और हम funeral देख पाते हैं जो की होता है जौश की mother लोरेन लैमबर्ट का जहाँ पर जौश और उसकी पूरी family मौजूद थी और सबसे बड़ी बात कि जब ये हाथ से हुए थे insidious 2 के उसके बाद से वो अपने बच्चों को उतना अच्छा time और gear दे ही नहीं पाया और हम जानते हैं कि यहां पर वो गलत भी नहीं है क्योंकि उसे तो कुछ याद भी नहीं था कि तब हुआ गया है उनकी यादों को मिटा दिया गया था खैर अब डाल्टन यहां पर कार्ल को देखता है लेकिन उसे वो साल ही याद नहीं था जब वो लोग उसके पास में आये थे और उसकी मलत करी थी तो अव्यसी बात है कि वो उसको पहचानता कैसे और वो तब ही कार्ल से पूछ लेता है कि वो कौन है और वो कह देता है कि वो लोरेन का ही एक अच्छा दोस्त है खेर अब यहाँ से सबी लोग चले जाते हैं और जोश भी जाने लगता है जिसकी कार के पीछे हम एक शैडो को देख पाते हैं और हाँ यह एक स्पिरिट है लेकिन यह किस की यह हमको आगे पता चल जाएगा अब जोश यहाँ पर डाल्टन को उसके कॉलिज चोड़ने जाता है और उनके बीच के रिष्टे पहले ही खराब थे और उनके बीच में छोटी मोटी नोग जोख हो जाती है यह लोग यहाँ पर कॉलिज पहुंचते हैं जहाँ पर डाल्टन ड्रॉइंग आर्ट्स पढ़ने वाला था अब डाल्टन को उसके रूम में छोड़ते टाइम जोश उससे बात करने लगता है और डाल्टन ने रिसेंटली ही लोरेन की एक ड्रॉइंग बनाई थी जिस पर जोश बोलता है कि डाल्टन ने कभी उसे ड्रॉइंग नहीं किया और वो तो फिलाल उसके पास भी है उसने अपने बच्चों के लिए कितना कुछ किया है जबकि उसके खुद के डैड उसके साथ नहीं थे जिन्होंने जोश के बच्पन में ही खुद को कतम कर लिया था जो कि रूम चेंज करने की रिक्वेस्ट डाल देती है लेकिन चेंज होने में कम से कम एक दिन का वक्त लगने वाला था तो आज रात उसको वहीं पर रुकना पड़ता है जो कि उसे बहुत ही जादा अजीब लगता है और उसे अब अंधिरे से भी डर लगता है खेरा बगले जोश डालटन को मेसेज करता है जिसके अंदर वो कहता है कि डालटन की बात को समझता है और वो भी नहीं समझ पा रहा कि उसे हुआ क्या है और वो जल्दी ही सब कुछ पता कर लेगा कि ये सब क्यों और कैसे हो गया खेर तबी हमें डालटन को दिखाया जाता है जो कि अप पूरी सीरीज का ही में एंटाइगनिस्ट है यानि की इविल है खेर तबी डालटन को उस डीमन का हाथ हांट करता है और जॉश को भी अपने नाइट मेर्स में वही रेड डूर दिखाई देता है यानि कि यहां पर सारी चीज़े आपस में जुड़ी हुई थी अब डालटन क कि ड्राइंग में थोड़ा सा खून लग जाता है तो वो उसको थोड़ा सा फैलाता है जिससे कि वो डूर लाल हो जाता है और हम समझ पाते हैं कि यहां पर कहाने उसी रेड डूर के बारे में होने वाली है और यहां पर सबसे बड़ी बात यह है कि जॉश और डाल्टन दो लेकिन कोई भी response नहीं मिलता और अब उसको एक demonic voice तुनाई देती है कि डोर open हो चुका है जिसके साथ ही उसको पारकर क्रेन का ghost हांट करता है जिससे वो बहुत डर जाता है और यहाँ पर हम तो पारकर क्रेन को जानते ही हैं जो की है infamous insidious series का villain the bride in the black खर अब Josh finally scanner से बहार आता है और डॉक्टर उसके पास में आता है जोश यहाँ पर डॉक्टर पर काफी गुसा करता है लेकिन डॉक्टर कहता है कि वो तो scanner के अंदर ही सो गया था और scan काफी अच्छे से हो गया है यानि कि यहाँ पर जोश को भी समझ में नहीं आता कि वो अपने रूम में था और यहाँ पर वो उस रेड डॉर वाली डॉइंग को देखता है और लाइट्स अचानक से चली जाती है और लैंप ओन करने पर उस पर खून लगा हुआ था साथी साथ और भी जगा पर काफी खून था जिसके साथ ही उसे कोई भूत हांट करता है जिस बातकी की सपिरिट दिखाई देती है जो की रीसेंटली ही मारा गया था और वो डाल्टन से कहता है कि वो उसे रोग दे और डोर बंद कर दे लेकिन डाल्टन यह बात समझ नहीं पाता कि वो बूलना क्या चाता है खेर ऑवो गोस्ट उस से और हौनकर आ जाती है और लिग hostel के लिए निकल जाते हैं अब hostel आकर डाल्टन उसी red door की drawing को पूरी करने लगता है उसके पीछे के रहसे को जानने के लिए तब ही वो अपनी आखे बंद करता है और अंजाने में astral projection करने लगता है और hostel के अंदर ही घुमते हुए Chris के room तक आ जाता है यानि कि उसकी spirit यहां इस पर वो कहता है कि उसे भी नहीं पता कि अभी क्या हुआ है वो सपने जैसी जगा में गया था लेकिन वो सपना नहीं था और उसे लगता है कि या तो वो किसी चीज के करीब जा रहा था या फिर कोई चीज उसके करीब आ रही थी अब तब ही हम जॉश को देख पाते हैं जो की अपने घर पर था और यहाँ पर उसे कोई spirit हांट करती है या फिर यूँ कहें कि उसके पास आने की कोशिश करती है लेकिन वो तुरंत ही गायब भी हो जाती है और हम जानते हैं कि इन दोनों के पास में ही एक gift है जो की है astral projection का यह जैसे ही अपने आखे बंद करते हैं यह पहुंच जाते हैं दफ फर्दर में यानि कि एक ऐसे dimension में जहां पर धेड़ सारी spirits और demons रहते हैं खैर अब उसे एक box मिलता है जिस पर किसी का नाम लिखा हुआ था और वो उसको open करके देखता है तो इसके अंदर उसकी mother और उस उसको कुछ खा समझ में नहीं आता हाला कि उसने अपनी memories के टुकडो से एक साया भी उस डोर के सामने बना लिया था लेकिन यह किसका साया है यह फिलाल हमको नहीं पता लेकिन आववेसी बात है इंसीडियस फैंस तो पहले से ही जानते हैं खेर तब ही वहां पर क्रिस आ ज वजी हुई spirits तकलीफ में होती हैं जिने सदियों तक उनके पापों के सजा काटने के लिए वहां पर छोड़ दिया जाता है लेकिन वहां पर खाली यह spirits नहीं बलकि डेट सारे demons भी होते हैं और वो हमारी दुनिया में आने की कोशिश करते हैं हमारी जिन्दी को लेने के लि पता था क्योंकि उससे ही पता चलेगा कि वो दूर के बार में क्या कहना चाता था अब वो और Chris वहां पर जाते हैं और वहां पर एस्ट्रल प्रोजेक्शन ट्राइ करता है लेकिन कुछ पता लगा पाए उससे पहले ही demon Chris के उपर हमला कर देता है और बाकी ghost उसको परेशान करने लगते हैं अब डीमन के हमला करने से होता यह है कि क्रिस वहीं पर बेखोषु जाती है जिसको नेक नाम का एक लड़का होश में लेकर आता है जो कि वही है जिसकी पारिटी में यह और डाल्टन गए थे और डाल्टन भी वापस जाग जाता है अब तब हम जॉश को देखते हैं जो कि एक आदमी के बारे में पता करने जाता है जिसका नाम बेन होता है और उसको पता चलता है कि वो कोई और नहीं बलकि उसके ही फादर थे जिन्नों ने खुद को खतम किया था और वो एस्टरल प्रोजेक्शन क क्योंकि उसको सच लगती है लेकिन मॉम कहती है कि वो बस उनका वहम था यानि कि पूरी फैमिली को यहां पर सब कुछ पता था लेकिन इन दोनों को कोई बताना नहीं चाहता था तो यह फिर से एस्टरल प्रोजेक्शन करने लगेंगे जिससे कि इनकी फैमिली के अंदर फ को खतम करने की कोशिश करी थी पार्ट 2 के अंधर और हम जानते हैं कि जोश को उस पार्ट के अंदर पार कर करेन की स्पिरिट ने ही पसेज किया था अब डाल्डन बहुत जादा परेशान होने लगता है और दूसरी और जो जोश भी रिने से बात करता है और उसको बताता ह है अब ये सब सुनकर वो बहुत दुखी हो जाता है कि उससे ये सब चुपाया गया था हाला कि रिने बताते है कि ये सब कुछ रोकने के लिए था उसकी यादों को दबाना जरूरी था और वो बच्चों को नहीं समझा पा रही थी कि क्या हुआ है और जूटी कहानिया भी न में जला जाता है और अब वो उस वक्त को देखता है जब जौश पॉस्स होकर सबको मारने वाला था और तब यंग डाल्टन अपने रियल फादर जौश की सोल को दा फूर्दर से वापस लाने के लिए एस्टरल प्रोजेक्शन में जाता है और उनको ढूडने लगता है य नहीं कि जब ये लोग एस्टरल प्रोजेक्शन के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर टाइम मैनुपिलेशन भी होता है और हम बहुती वीर्थी मूवमेंट्स को देख पाते हैं जिसके बार में कोई भी समझ नहीं पाता तो यहाँ पर यह वही है जैसे कि यहाँ पर एलीस न से जुड़ी बहुत सी चीजे थी जिससे उसे उस साल का सब कुछ यादा जाता है अब हम उसी डीमन को देख पाते हैं जिसने यंग डालटन को भी पकड़ा हुआ था और वो डीमन उसके सामने आकर घड़ा हो जाता है जिसकि वो जाग जाता है लेकिन यहां पर असल में डॉल्टन को ढुंडने लगता है, क्योंकि अब भी उसको ही अपने बच्चे को बचाना होगा, अपनी दुनिया में चला जाए, खिराब वो लोग वहाँ से भागने लगते हैं, और रेड दूर के बाहर निकल जाते हैं, और जॉश डॉर को होल्ड करके रखता है कि उन्हें यहाँ पर सब कुछ रोकना पड़ेगा जिस पर डालटन कहता है कि वो नहीं रोक पाएंगे लेकिन जॉश कैसे भी करके डीमन को यहीं पर रोकेगा और वो डालटन को यहाँ से जाने का बोलता है यहाँ पर डालटन की बोड़ी पॉशेशन में क्रिस पर हमला करती है और यहाँ पर और भी बहुत सारे भूता जाते हैं लेकिन अब तक डालटन की स्पिरिट उसकी बोड़ी में वापस आ गई थी और वो होश में आ जाता है अब तब ही हम जॉश को देख पाते हैं जो की पूरी कोशिश करते हुए उस डोर को होल्ड कर रहा था और यह कहता भी है कि यह सब उसके साथ ही खतम होगा और ऐसा ही उसके फादर ने कहा था मीन्स उन्होंने भी कभी ना कभी यह सब रोकने की कोशिश करी होगी और हम जानते हैं कि उनको भी इसी डीमन ने मारा होगा और हमने उनकी स्पिरिट को जोश के पास आते हुए भी देखा था तो वो असल में उसको बचाने उस जगा पर आये थे यानि कि वो उसको आगा कर रहे थे कि वो वहाँ पर ना जाए और मेरे खयाल से उसके डैड बेन को ये लगा हुगा कि अगर वो खुद को खतम कर लेंगे तो शायद से उसके बच्चे बच जाएंगे लेकिन ऐसा नहीं हुआ यह चीज जो थी वो उसके बच्चों के अंदर भी इनहेरिट हो गई थी खरप वो डीमन डूर तोडने लगता है और बाहर आने ही वाला होता है लेकिन अब तभी डाल्टन अपनी बनाई हुई पेंटिंग के डूर पर ब्लैक पेंट करने लगता है जिससे कि वो डूर यहांपर दा फर्दर के अंदर भी बंद होने लगता है क्योंकि वो उसने ही open किया था और ये door जो है वो भूलने से बंद नहीं होने वाला था बलकि याद रखने से ही बंद होने वाला था और जब तक वो उसको बंद रखना चाहे वो रख सकता था अब जैसे ही डाल्टन अपनी पूरी की पूरी painting को रंग देता है तो उसके बाद में क्रिस उसको बोलती है कि उसे इस painting को जलाना होगा लेकिन डाल्टन बोलता है कि इसको अपने पास safe रखना होगा इसको महफूस रखना होगा ताकि ये फिर से open ना हो पाए यानि कि इनकी memories को मिटाना बिल्कुल भी सही नहीं था और यहाँ पर जो एलीस थी उसने ये काम गलत किया या फिर ये कह सकते हैं कि उसने future देख लिया होगा खर अब तभी जॉश भी वापस अपनी दुनिया में आ जाता है और सब कुछ ठीक हो गया था और डाल्टन के साथ उसके रिष्टे भी अच्छे हो गए थे और फाइनली डाल्टन ने जोश की पेंटिंग मनाई थी जिसके अंदर पहली बार जोश डाल्टन को दफर्दर से बचा कर ला रहा था और ये देखकर यहाँ पर जोश बहुत खुश होता है खेर अब तभी हम एक पोस्ट क्रेट सीन में देख पाते हैं जहाँ पर वही डोर हमको दिखाई देता है जिसके आसपास कुछ हल चलोती है यानि कि यहाँ पर यह चीज अभी खतम नहीं हुई है उमीद करता हूँ कि आपको यह पसंद आई होगी अब देखो मैं अपनी परसनल बात करू ना तो यहाँ पर कहानी को न यह लोग काफी स्ट्रेच कर रहे हैं अब हो सकता है कि यहाँ पर पेट्रिक विलसन को इस कहानी से काफी ज़ादा प्रेम होगा जिसके चलते उन्होंने अपना डारेक्शनल डेब्यू किया है लेकिन हाँ इस कहानी के अंदर एक चीज़ बढ़िया है कि हमको एट लीस्ट यह पता चल गया कि इन लोगों के पास में ये गिफ्ट आया कहां से था लाइक पहली मूविस के अंदर बेन के बारे में कभी भी कोई डिसकेशन नहीं किया गया यानि कि जॉश के फादर के बारे में कुछ भी बताया नहीं गया था अब देखने वाली बात ये होगी कि उनकी कहानी क्या है लाइक यहां पर और भी कोई डीमन आ सकता था लेकिन यही रेड डीमन यहां पर इनके परिवार के पीछे क्यों बढ़ा हुआ है और अब आप यह सोचोगे कि एलीस के पीछे भी ये डीमन क्यों बढ़ा था और ये भी हो सकता है कि डीमन के कंट्रोल में आकर उसने ऐसा किया होगा कवounty कहानी यहां पर कैसे भी कुछ भी हो सकती है करता हुँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, मूवी पसंद आई होगी लेकिन हाँ इतना तो है कि one time watchable जरूर है वैसे भी हम जानते हैं कि अच्छी horror movies आजकल काफी कमा रही है तो जाकर जरूर देखना इस movie को और मेरा ने इस movie को लेकर काफी mixed opinion है मैं यहाँ पर नहीं बहुत बुरा कह सकता हूँ नहीं बहुत अच्छा कह सकता हूँ तब तब के लिए